नमस्कार साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। मैं मिस्टर टी आर नायक आप सभी का Nayak ias academy पर तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। तो प्यारे साथियों, आज एक हम लोग है जो कि नया टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं, तो वो कौन सा होगा? राजस्थान के लोक गीत व लोक संगीत। अब पहले तो इनमें ये चर्चा करते हैं कि इस टॉपिक के अंदर कि लोकगीत क्या होता है और लोक संगीत क्या होता है, ठीक है। इन सभी के बारे में आज सेशन के अंदर है जो कि आज के सेशन में बहुत शानदार तरीके से हम लोग है जो कि बात करने वाले हैं। और आप साथ साथ हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं, मैं जो आपको बोर्ड के ऊपर जो लिखवाता हूँ वो साथ साथ आप है जो कि अपनी नोटबुक के अंदर नोट करते रहना और उसको बाद में है जो कि रिवीजन करना है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के आज का सेशन। चलिए बिना किसी देरी के सेशन को शुरू करते हैं। एक नोटबुक व पेन आप जो लेकर के बैठ जाए। और पहले जो हम समझने की बात आती है तो वहाँ पे आप लोग है जो कि समझने की कोशिश करें, और जहाँ पे आपको समझ में नहीं आता है तो वहाँ पे है जो कि आप कमेंट में लिख दीजिए कि सर ये चीज़ हमें समझ में नहीं आई है, तो मैं आपको दोबारा है जो कि पुनः उसको समझाने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो सबसे पहले हेडिंग लगे लोकगीत व लोक संगीत। हेडिंग लगाए लोकगीत, लोकगीत, लोक संगीत, इन दोनों में डिफरेंट क्या है, ठीक है। क्या पढ़ेंगे? लोकगीत, लोक संगीत। यानी अमूमन अगर हम बात करें तो जो जनता है या फिर जनसाधारण की अगर बात करें तो जनसाधारण के जो मनोभाव है उनका प्रतिबिंब ही क्या है? लोक संगीत है। यानी यूं कह सकते हैं कि जनसाधारण के मनोभावों का जो प्रतिबिंब है वही क्या है और लोक संगीत है। और जिसका हम कह सकते हैं जो मुख्य आधार है, जिसका यानी लोक संगीत का जो मुख्य आधार है वह क्या है? वह लोकगीत है। तो चलिए एक बार समझने की कोशिश करते हैं। ऐसे कह सकते हैं जनता का जो मनोभाव है, मनोभावों की का प्रतिबिंब, एक बार समझने की कोशिश करें, बाकी मैं अच्छे से लिखवा दूंगा। प्रतिबिंब ही क्या है? लोक संगीत है, लोक संगीत है। और इसका जो आधार है, इसका आधार ही क्या है? इसका जो आधार है वह क्या है? लोकगीत है। और इसके चलते हम बात कर सकते हैं अलग अलग प्रकार के है जो कथन कहे हैं, जैसे कई सारे जो विद्वान है उन्होंने लोक गीत पे है जो कि, या फिर हम कह सकते हैं लोक संगीत पे कई सारे जो अलग अलग अपने कथन है जो कि बताए हैं किस प्रकार से। जैसे कि इसमें महात्मा गांधी ने भी अपना कथन दिया है लोक संगीत पर, और टैगोर ने दिया है, रामचंद्र शुक्ल ने दिया है, और एक हम कह सकते हैं देवेंद्र सत्यार्थी ने है जो कि इसके बारे में कहा है कि लोक संगीत है जो कि हम कह सकते हैं लोकगीत जो किसी संस्कृति के मुंह बोले चित्र है। क्या कहा है, ये बातें दो तीन चीज है जो कि अच्छे से लिखना और आपको याद में रखना है कि देवेंद्र सत्यार्थी ने यह कहा है कि लोकगीत किसी संस्कृति के मुंह बोले चित्र है। ठीक है, तो ये आप है जो कि अच्छे से याद में रखना है। और हम कह सकते हैं जो महात्मा गांधी उन्होंने क्या कहा है कि लोकगीत, महात्मा गांधी ने यह कहा है कि लोकगीत जनता की भाषा है, लोकगीत जनता की भाषा है और लोकगीत है जो कि हमारी जो संस्कृति है उसके पहरेदार है। लोकगीत जनता की भाषा है और हमारी संस्कृति के पहरेदार है, जिसमें हम बात कर सकते हैं पर्वत है, धरती है, नदियां, नदी नाले जो भी है, फसलें हैं, ये उसके अंदर है जो कि झूमते हैं और हम कह सकते हैं यानी जो फसलें वगैरह झूमते हुए और गाते हुए प्रतीत है जो कि उसके अंदर होते हैं, ऐसा कहा है महात्मा गांधी ने। टैगोर के अनुसार इसके अंदर क्या कथन कहा गया है कि लोकगीत संस्कृति का हम कह सकते हैं सुखद संदेश देने वाला है जो कि क्या एक कला है। लोकगीत संस्कृति का सुखद संदेश देने वाली एक कला मानी गई है उनके अनुसार। और रामचंद्र शुक्ल ने यह कहा है कि संस्कृति जो लोकगीतों की क्या है कंधों पर बैठ करके आती है। लोकगीत संस्कृति के है जो कि हम कह सकते हैं कंधों पे बैठ करके आती है, ऐसा किसने कहा है? रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। ये चार पांच बातें आपको है जो कि लिखनी है। यानी हम कह सकते हैं जो मत किन किन ने दिया है, जैसे एक महात्मा गांधी ने दिया है और एक हम कह सकते हैं टैगोर ने दिया है और एक देवेंद्र सत्यार्थी ने दिया है, ठीक है, और एक दिया है रामचंद्र शुक्ल ने, रामचंद्र शुक्ल ने। तो ये चार पांच हम कह सकते हैं बातें आपको याद रखनी है अच्छे से। फिर उसके बाद में जैसे कि हम लोगों ने जो नृत्य पढ़े थे, नृत्य को कई भागों के अंदर जो हम लोगों ने बांट के पढ़े थे, मुख्य रूप से चार भाग है जो कि नृत्य के हम लोगों ने बांट के पढ़े थे, जिसमें पहला था एक जातीय नृत्य था और एक था क्षेत्रीय नृत्य और तीसरा था सामाजिक एवं धार्मिक नृत्य, ठीक है, सामाजिक एवं धार्मिक नृत्य, और चौथा कौन सा था? व्यावसायिक नृत्य। क्या था? व्यावसायिक। व्यवसाय का मतलब क्या होता है? धंधा, या फिर हम कह सकते हैं बिजनेस के रूप में उसमें है जो कि क्या हो जाता है उनका जो उनको पैसे मिलते हैं या फिर हम कह सकते हैं उनको उसके बदले जो कुछ मिलता है उससे क्या हो जाता है कि उनका जो रोजी रोटी या फिर उनका है जो कि वो धंधा हो जाता है, एक व्यवसाय उनका बिजनेस होता है।
ठीक है, तो उसके अनुसार अगर हम बात करें तो जो लोक संगीत है इसको भी एक दो तीन चार भागों के अंदर हम लोग है जो कि बांट के पढ़ेंगे। व्यवसायिक लोक संगीत या फिर हम कह सकते हैं व्यवसायिक जातियों के जो गीत है वो पहले हम लोग है जो कि पढ़ते हैं, इनको भी व्यवसाय के अंदर बांटते हैं, फिर क्षेत्र के अंदर बांटते हैं कि किन क्षेत्रों के अंदर कौन सा संगीत है जो कि प्रचलन में था। तो प्राचीन रूप से हम बात करें प्राचीन काल के अंदर यानी जो लोक गीत है उनको कई सारे भागों में हम बांट के पढ़ेंगे, जिसमें व्यावसायिक जातियों के गीत पहले पढ़ेंगे, व्यावसायिक जातियों के गीत, जिसमें यानी प्राचीन काल के अंदर जो राजा महाराजा थे उनके वहां पे दरबार में हम कह सकते हैं कई सारी जो जातियां थी वो जो गीत गाने का कार्य वहां पे है जो कि करती थी, और उनको है जो कि उनका व्यवसाय था वहाँ पे, उनको है जो कि उनके बदले कुछ दिया जाता था, खाने पीने का मान सकते हैं, या फिर उनका है जो कि रोजगार था वहाँ पे, है ना, तो वो उनका व्यवसाय था। यानी प्राचीन समय में राजा महाराजा के वहाँ पे है जो कि दरबार में जैसे कि जातियों की बात करें, जैसे कि ढोली जाति है, भाट जाति है, और लंगा जाति है, मांगणियार जाति है, ढाडी है, जोगी है, ये तमाम जो जातियां हैं इनके बारे में लिख लेंगे। तो ये जातियां हैं जो कि वहाँ पे जो कि गाना गाने के कार्य करती थी, संगीत गाने का कार्य करती थी। और इनके बाद में बात करें तो ये वहाँ पे गीत गाती थी और इनका व्यवसाय है जो कि वहाँ पे चलता था, और ये अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग गायन शैलियों का प्रयोग है जो कि करते थे। ये जो जातियों की अभी हम लोगों ने बात की है ये अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग गायन शैलियों का प्रयोग करती थी। अब उन शैलियों की बात करें जैसे कि कौन सी हो जाएगी, एक बार समझने की कोशिश करें। इन जातियों के द्वारा जैसे अलग अलग शैलियों का जो कि प्रयोग किया जाता था, जैसे मांड शैली है, ठीक है, मांड शैली हो गई, मारू शैली हो गई, मारू शैली, ठीक है, और एक हो गई सोरठ शैली, सोरठ शैली हो गई, और एक हो गई खमाज शैली हो गई, खमाज शैली, और एक देशज शैली हो गई, खमाज शैली, और देशज शैली हो गई, देशज, देशज शैली, और एक हो गई बिलावल शैली, बिलावल शैली, ठीक है। अब अगर शैलियों का नाम पूछ रहे तो आपको है जो कि ये हम कह सकते हैं कितने हो गई, छह, इन शैलियों का नाम आपको याद करना पड़ेगा। लेकिन प्राचीन रूप से बात करें तो मांड गायन शैली है, इसको प्रमुख रूप से लोक संगीतों के अंदर है जो कि हम क्या करेंगे, महत्वता देंगे और इनको पढ़ेंगे, क्योंकि प्राचीन काल में जो प्रमुख जो गीत है, प्रमुख संगीत है, वो इस शैली के अंदर गाया गया है। और एक प्राचीन कलाकार थे जिनका नाम था अल्लाह जिलाई बाई या फिर अल्लाही बाई, ठीक है, उन्होंने है जो कि मांड गायन शैली के अंदर एक जो गीत गाया था केसरिया बालम, यानी पधारो मारे देश, उन सभी के बारे में बात हम करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए पहले हम क्या करते हैं, इनके बारे में थोड़ा सा लिख लेते हैं, चार पांच लाइन जो भी हम लिखने वाले हैं, उसके बाद में फिर से आगे जो हम समझने की कोशिश करेंगे। पहले एक लाइन लिखें, लिख लिया, हेडिंग लगा दी, लोक संगीत, लोक लोकगीत, लोक संगीत, अब इसमें पहले एक लाइन लिखिए कि जनसाधारण के मनोभावों का प्रतिबिंब ही क्या है, लोक संगीत है, जिसका मुख्य आधार लोकगीत है। लिखिए, एक लाइन लिखिए, जनसाधारण के मनोभावों का, जनसाधारण के मनोभावों का प्रतिबिंब ही क्या है, प्रतिबिंब लोक संगीत है, लोक संगीत है। और इनका मुख्य जो हम कह सकते हैं आधार, लिखिए संगीत है, मुख्य आधार, मुख्य आधार क्या है, लोकगीत है। इसका मुख्य आधार लोकगीत है। ये लिखिए। फिर अलग अलग है जो किसके क्या क्या बताए गए हैं, कथन बताए गए हैं, यानी ऐसे लिखे कि लोक गीतों से संबंधित कथन, एक लाइन लिखे, लोक गीतों से संबंधित कथन, लोक गीतों से संबंधित कथन, लोक गीतों से संबंधित कथन। पहले लिखे महात्मा गांधी का, महात्मा गांधी डैश करके लिखिए। इसमें महात्मा गांधी के अंदर आपको लिखना है कि लोकगीत जनता की भाषा है, लोकगीत जनता की भाषा है और हमारी संस्कृति के पहरेदार है। लोकगीत जनता की भाषा है और हमारी संस्कृति की क्या है, पहरेदार है। लिखिए, लोकगीत जनता की क्या है, भाषा है, जनता की भाषा है और हमारी संस्कृति के, और हमारी संस्कृति के के पहरेदार है। कौन है? लोकगीत के पहरेदार है। ये कथन किसने कहा है? जिसमें, यानी इन्होंने ये भी कहा है कि जिसमें पर्वत है, धरती है, नदियां है और है जो कि फसलें, ये इसमें है जो कि झूमते और गाते हुए है जो कि प्रतीत होते हैं। ये किसने कहा है? ये हम कह सकते हैं महात्मा गांधी ने कहा है। ठीक है, लिखिए, जिसमें डैश करके पर्वत, कॉमा धरती, कॉमा नदियां, कॉमा फसलें आदि झूमते और आदि झूमते और गाते हुए प्रतीत होते हैं, और गाते हुए प्रतीत होते हैं। ठीक है, तो लिखिए। फिर उसके बाद में हम लिखते हैं टैगोर के अनुसार। टैगोर ने है जो कि कह सकते हैं लोकगीत का जो कथन है वो किस प्रकार से दिया है कि लोकगीत संस्कृति का सुखद संदेश देने वाली कला है। लोकगीत संस्कृति का सुखद संदेश देने वाली कला है। लिखिए, एक लाइन और लिख लेते हैं। किसके अनुसार? टैगोर के अनुसार। टैगोर के अनुसार ऐसे लिख सकते हैं या फिर टैगोर करके है जो कि लिख दीजिए कि लोकगीत संस्कृति का सुखद संदेश देने वाला वाली कला है। लोकगीत संस्कृति का सुखद संदेश देने वाली संस्कृति है, देने वाली कला है। संदेश देने वाली क्या है? कला है। ठीक है, तो लिखिए यहां तक फटाफट से। टैगोर के अनुसार है लोकगीत संस्कृति का सुखद संदेश देने वाली है जो है कला है। लिख लिया कि यहाँ तक मैं थोड़ा सा साइड में हो जाता हूँ, अच्छे से लिखे। और उसके बाद में रामचंद्र शुक्ल के बारे में पढ़ेंगे, उन्होंने क्या कथन दिया है लोकगीत के बारे में। और फिर है जो कि देवेंद्र सत्यार्थी ने क्या कहा है। आवाज़ आप सभी तक अच्छे से आ रही है क्या? एक बार मैं थोड़ा सा चेक कर लेता हूँ इसको भी। आवाज़ अगर मिस्टेक है या फिर किसी प्रकार से अगर कोई रुकावट है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। ओके, चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब कथन लिखते हैं रामचंद्र शुक्ल का। लिखिए, रामचंद्र शुक्ल, शुक्ल, रामचंद्र शुक्ल, उन्होंने क्या है कि संस्कृति है जो कि क्या है, संस्कृति किसके हम कह सकते हैं किसके कंधों पे बैठ के आती है, संस्कृति लोक गीतों के है जो कि कंधों पर बैठ कर के आती है। इसका मतलब क्या है कि लोक जो गीत है वो भी किससे रिलेटेड है, किससे संबंध जो कि रखते हैं, संस्कृति से। लिखिए, संस्कृति लोक गीतों के, लोक गीतों के कंधों पे बैठ के आती है, कंधों पर बैठकर आती है, बैठकर आती है। संस्कृति लोक गीतों के कंधों पर बैठ करके है जो कि आती है, ऐसा किसने कहा है, रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। अब लिखे देवेंद्र सत्यार्थी, देवेंद्र सत्यार्थी, इन्होंने क्या कहा है, किसके मुंह बोले, हम कह सकते हैं जो है इसमें कहा जाता है कि मुंह बोले चित्र है, यानी लोकगीत किसी संस्कृति के मुंह बोले चित्र है, है देवेंद्र सत्यार्थी। तो लिखिए, लोकगीत किसी संस्कृति के मुंह बोले चित्र है, लोकगीत किसी संस्कृति के के मुंह बोले क्या है, चित्र है। ठीक है, तो ये चार परिभाषा है जो कि इन्होंने दी है, यानी हम कह सकते हैं कथन इन्होंने कहे हैं। एक तो रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि संस्कृति जो लोकगीतों के कंधों पे बैठ के आती है, तो कहा जाने का मतलब ये है कि लोकगीत भी किससे संबंधित है, संस्कृति से है, जो कि कल्चर से, राजस्थान की कल्चर से संबंधित माने गए हैं। फिर बात करें देवेंद्र सत्यार्थी ने कहा कि लोकगीत किसी संस्कृति के मुंह बोले चित्र है। और क्या है, टैगोर के अनुसार कहा गया है कि लोकगीत संस्कृति का सुखद संदेश देने वाली है, जो कि क्या है, कला है। और गांधी जी ने कहा है कि लोकगीत जनता की भाषा है, और हम कह सकते हैं उसकी जो हमारी संस्कृति है वो उसके पहरेदार है, जिसमें पर्वत है, नदियां हैं, फसलें हैं और धरती, ये क्या है, इसमें झूमते हुए और गाते हुए है जो कि प्रतीत बताई गई है, किसके द्वारा, महात्मा गांधी के द्वारा। अब एक लाइन लिखी कि लोक गीतों को निम्न प्रकार है जो कि बांटा जा सकता है। किस किस में, जैसे कि व्यवसायिक के अंदर बांटा जाएगा, क्षेत्रीय के अंदर बांटा जाएगा, किस क्षेत्र में कौन सा जो कि गीत गाए जाते हैं और कौन से जो जातियों के, कौन से जो शैलियों के अंदर जो प्रयोग किया जाने वाला हम कह सकते हैं जो व्यवसायिक जाति गीत हो जाएगी। तो इसमें लिखे कि लोक गीतों को निम्न प्रकारों के अंदर है जो कि बांटा जा सकता है। एक लाइन लिखे, लोक गीतों को निम्न प्रकार बांटा जा सकता है। लोक गीतों को निम्न प्रकार बांटा जा सकता है। पहला एक नंबर लगा के लिखे, व्यावसायिक जातियों का गीत या फिर व्यावसायिक जातियों के गीत। लिखिए एक नंबर लगा के, व्यावसायिक जातियों के गीत या फिर जाति के गीत, व्यावसायिक जातियों के गीत जिसके बारे में अभी हम लोगों ने समझा है। व्यावसायिक जातियों के गीत इसके अंदर है जो कि लिखे कि प्राचीन समय के अंदर राजा महाराजाओं के यह है जो कि कई सारी जो जातियों के लोग हैं वो वहाँ पे एक व्यवसाय के रूप में है जो कि गीत गाने का कार्य वो करते थे। इसमें लिखे प्राचीन समय में, या फिर यूं लिख सकते हैं प्राचीन काल में, प्राचीन काल में राजा महाराजाओं के यहाँ, राजा महाराजाओं, ऐसे लिख सकते हैं प्राचीन काल में राजा महाराजाओं के यहाँ कई जातियों के द्वारा है जो कि गीत गाने का कार्य है जो कि यहाँ पे किया जाता था। कई जाति है जो कि यहाँ पे संगीत का काम व्यवसाय के रूप में है जो कि करती थी। लिखिए लिखिए फटाफट से लिखने की कोशिश करें। प्राचीन काल में राजा महाराजाओं के यहाँ कई जातियां जातियां संगीत व्यवसाय, संगीत व्यवसाय, संगीत व्यवसाय का काम करती थी, का काम करती थी। ठीक है, अब जिसमें लिख सकते हैं आप ढोली है, ढाडी है, मंगनियार है, भाट जाति है, लंगा जाति है, ये तमाम जो भी है, जोगी है, ये सब है जो कि इसके अंदर हम कह सकते हैं यहाँ पे है जो कि गीत गाने का कार्य है, जो कि संगीत गाने का जो कार्य है वो यहाँ पे करते थे। तो इसमें लिख सकते हैं जैसे, जैसे करके लिखे, जैसे डैश ढोली है, कॉमा मिरासी, कॉमा मंगनियार, मंगनियार, कॉमा भाट, कॉमा ढोली, ढोली लिख दिया क्या? हाँ ढोली लिख दिया। और इसके बाद में लिखा भाट लिख दिया, जोगी लिखे, लंगा लिखे, ठीक है। कितने हो गए? तीन, तीन, छः। ढोली है, मिरासी है, मांगनियार है, बाट है, हम कह सकते हैं जोगी है, लंगा है, ये जो तमाम यहाँ पे हम कह सकते हैं। और कौन सा रह गया? एक रह गया ढाडी, ढोली और ढाडी, ये हो गया ना ढाडी। ये जातियां हैं जो कि यहाँ पे जो व्यावसायिक के रूप में यहाँ पे है, हम कह सकते हैं राजा महाराजाओं के वहाँ पे है जो कि दरबार में गाना गाने का कार्य है जो कि करती थी। तो इनके बारे में लिखिए। और उसके बाद में नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यानी इसके अंदर एक लाइन ये लिखे कि ये जो तमाम जातियां हैं यहाँ पे विभिन्न क्षेत्रों के अंदर, विभिन्न यानी अलग अलग महाराजाओं के वहाँ है जो कि रहती थी, विभिन्न विभिन्न अलग अलग क्षेत्रों के अंदर अलग अलग गायन शैलियों का प्रयोग भी करते थे। तो यहाँ से प्रश्न वापस उठ रहा है और टॉपिक आगे बढ़ रहा है कि यहाँ पे गायन शैलियाँ भी हमें आगे पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि उन्होंने है जो कि वहाँ पे अलग अलग जो गायन शैलियों का प्रयोग किया था। लिखिए एक लाइन और इसी के साथ में लिख दीजिए कि यहाँ पर यानी ढाडी मतलब इन जातियों के द्वारा लिखे लंगा आदि जातियों के द्वारा आदि, इसी लाइन को आगे बढ़ाते हुए इसी यानी जातियों आदि जातियों के द्वारा विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न क्षेत्रों में अलग अलग गायन शैलियों का प्रयोग किया जाता था। अलग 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 गायन शैली गायन शैलियों का प्रयोग किया जाता था। या फिर यूं लिख सकते हैं कि अलग अलग गायन शैलियों के अंदर ये एक संगीत है जो कि गाया करते थे, प्रयोग किया जाता था। ये आपको समझने के अनुसार है जो कि आप किसी भी प्रकार है जो कि इनको लिख सकते हैं। लिख लीजिए फटाफट से, दिख रहा है ना सभी को? चलिए लिखें।
चलिए लिखे फटाफट से, नेक्स्ट उसके बाद में आगे बढ़ते हैं। चलिए लिख लिया होगा। यानी यहाँ पे क्या लिखा कि अलग अलग गायन शैलियों का प्रयोग है जो कि करते थे। अब गायन शैलियों की बात कर लेते हैं तो मुख्य रूप से कौन कौन सी गायन शैलियां हैं, जैसे ऐसे लगा के लिखे, जैसे किन गायन शैलियों का प्रयोग करते थे, जैसे कौन सी हो जाएगी, मांड गायन शैली, सीधा लिखते रहे मांड शैली। कौन सी हो जाएगी, मारू शैली, सोरठ शैली, फिर कौन सी हो जाएगी, बिलावल शैली, फिर लिखे देशज शैली, देशज शैली, ठीक है। मांड शैली हो गई, मारू शैली, सोरठ शैली, बिलावल शैली और है जो कि कौन सी देशज शैली, एक और कौन सी रह गई, खमाज शैली है ना, खमाज शैली। इनका नाम आपको है जो कि याद करना पड़ेगा। किसी प्रकार कर सकते हैं, मामा, सोरठ, बी, देश, या फिर किसी प्रकार से आप कर सकते हैं, इसके अंदर ट्रिक बना सकते हैं, या फिर ऐसे आपको है जो कि कितने हैं, तीन और तीन छः है ना, तो आपको याद हो जाएगी। मांड शैली, मारू शैली, सोरठ शैली, बिलावल शैली और देश शैली, ये कौन सी रह गई, हम कह सकते हैं खमाज शैली। तो ये आपको है जो कि याद इस प्रकार से करना है। अब प्राचीन इसके अंदर जो प्रमुख रूप से हमें जो पढ़ना है वो किसके बारे में पढ़ना है, मांड शैली के बारे में। किसके बारे में पढ़ना है, तो अब यहाँ पे लगाए मांड शैली, एक पहले लिखे मांड शैली। मांड शैली इसका नाम क्यों पड़ा, क्योंकि प्राचीन समय के अंदर जो राजस्थान का पश्चिमी भाग लिख सकते हैं, ये चलिए एक बार समझिए, प्राचीन काल के अंदर या फिर हम कह सकते हैं प्राचीन समय में, पुराने समय में, पुराने जमाने के अंदर, आज से बहुत सालों पहले राजस्थान का पश्चिमी भाग, जैसे ये राजस्थान है, इसका पश्चिमी भाग कौन सा हो गया, ये। तो यहाँ पे है जो कि जैसे हम बात कर सकते हैं जैसलमेर के आसपास, कहाँ पे, जैसलमेर के आसपास, जैसलमेर का आसपास का जो क्षेत्र है वो क्या कहलाता था? मांड क्षेत्र कहलाता था। जैसलमेर के आसपास का जो क्षेत्र है वो मांड क्षेत्र है जो कि कहलाता था। इसलिए इसका जो नाम है, यानी इसलिए यहाँ पे जो प्रयोग ली जाने वाली जो गायन शैलियाँ हैं उसका नाम क्या पड़ गया है, इसलिए यहाँ पे जो प्रयोग ली जाने वाली जो गायन शैलियों का नाम है वो मांड गायन शैली पड़ गया। तो यहाँ पे लिखे इसके बारे में। और फिर मांड गायन शैली की जो प्रमुख हम कह सकते हैं जो एक संगीतकार है उसके बारे में बात करते हैं। <coughs> उसके जो भी उनके जीवन काल है उसको किस रूप में वो प्राचीन क्योंकि गायक कलाकार है तो उसके अंदर उनको कब कब है जो कि जो पुरस्कार दिए गए हैं वो भी उसके अंदर हमें है जो कि पढ़ने पड़ेंगे। तो इसमें लिखे कि प्राचीन समय में राजस्थान का पश्चिमी भाग, जैसे कि कोष्टक में लिख सकते हैं, जैसलमेर के आसपास मांड क्षेत्र कहलाता था। इसलिए यहाँ प्रयोग में ली जाने वाली जो गायन शैलियों को है जो कि मांड गायन शैली कहा जाता है। लिखिए प्राचीन काल या फिर प्राचीन समय में, प्राचीन समय में राजस्थान का पश्चिमी भाग, राजस्थान का पश्चिमी भाग, पश्चिमी भाग को क्या कहा जाता था? मांड क्षेत्र कहा जाता था। मांड क्षेत्र कहा जाता था, जाता था। इसलिए इसलिए यहाँ प्रयोग में ली जानी, यानी उस समय के अंदर यहाँ प्रयोग में ली जाने वाली गायन शैलियों, प्रयोग में ली जाने वाली वाली गायन शैलियों को क्या कहा जाने लगा? यहाँ पे प्रयोग की जाने वाली गायन शैलियों को है जो कि मांड शैली या फिर है जो कि हम कह सकते हैं कहा जाने लगा। प्रयोग ली जाने वाली गायन शैली को या फिर गायन शैलियों को मांड शैली कहा गया, मांड शैली कहा गया। समझ में आ गया? मांड शैली यानी कहाँ के जो हम कह सकते हैं किस क्षेत्र के अंदर जो गीत गाया जाता था उसको जो कि मांड शैली के रूप में माना जाता है। तो ये लिख सकते हैं।
फिर नेक्स्ट बढ़ते हैं। मांड शैली के अंदर जो प्राचीनतम जो अवशेष के रूप में हम कह सकते हैं वो किसने एक जो हम कह सकते हैं उदाहरण के तौर पे, तो पधारो मारे देश जो किसने गाया था, अल्लाह जिलाई बाई ने। प्राचीन उस समय है जो कि सबसे पहले है जो कि उन्होंने उसके रचयिता के कहे कि पधारो मारे देश उसके रचयिता कौन है, तो अल्लाह जिलाई बाई, जिसको है जो कि अल्लाह बाई भी कह सकते हैं। कहाँ की थी ये? बीकानेर की थी। और इनका जन्म 1902 के अंदर होता है, इनका जन्म 1902 में होता है और उन्नीस सौ बानवे के जो कि इसके मृत्यु हो जाती है इसकी, बीकानेर की थी ये। और इसके अंदर डेटें आपको याद रखनी है अल्लाह जिलाई बाई के अंदर उन्नीस सौ बयासी है, उन्नीस सौ अट्ठासी, दो हज़ार तीन और दो हज़ार बारह। इन सभी के बारे में बात हम करने वाले हैं, जिसे राजस्थान के मरु कोकिला भी कहा जाता है। और गौरी बाई को है जो कि क्या कहा जाता है बताइए, राजस्थान की कोकिला। ठीक है, एक ये तो हो जाएगी अल्लाही बाई जो कि मरु कोकिला, और गौरी बाई उनको है जो कि वो भी बीकानेर की थी, उनको है जो कि राजस्थान की कोकिला कहा जाता है। लिखिए यहाँ तक, फिर एक नंबर लगा के लिखिए मांड गायन शैली के प्रमुख कलाकार। नेक्स्ट आगे बढ़ लेते हैं ना, ये यहाँ तक लिखे, फिर पढ़ते हैं मांड गायन शैली की प्रमुख कलाकार। लिखिए, एक हेडिंग लगाए, लिख लिया होगा, मांड गायन शैली के प्रमुख कलाकार। मांड गायन शैली की प्रमुख कलाकार, प्रमुख कलाकार लिखे, एक नंबर लगा के लिखे अल्लाही, या फिर डैश करके लिखे ऑब्लिक लगा के अल्लाह जिलाई बाई, जिनको अल्लाही बाई या फिर अल्लाही भी कहा जाता है, अल्लाह जिलाई बाई भी कहा जाता है। अल्लाह जिलाई बाई कहाँ के रहने वाले थे ये? बीकानेर के। तो लिखे बीकानेर। ठीक है, जन्म कब हुआ था इनका? उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ सॉरी दो में, उन्नीस सौ दो में इनका जन्म हुआ था और मृत्यु हुई थी उनकी उन्नीस सौ बानवे में। ठीक है, तो ये याद रखना है, उन्नीस सौ दो लिखिए यहाँ पे। और उस समय हम कह सकते हैं वहाँ पे जो शासक थे महाराजा गंगा सिंह, बीकानेर के शासक कौन थे? महाराजा गंगा सिंह। उनको है जो कि उनकी शरण इनको है जो कि प्राप्त है, ये संरक्षण उनके संरक्षण में वहाँ पे है जो कि रहती है, उनका संरक्षण प्रदान इनको किया जाता है। तो लिखिए यहाँ तक। और उसके बाद में बात करें तो इन्हें है जो कि उपनामों की बात करें तो राजस्थान की या फिर हम कह सकते हैं मरु कोकिला है जो कि इन्हें कहा जाता था, इन्हें मरु कोकिला कहा जाता था।
लिखिए, यानी हम बात कर सकते हैं, यहाँ तक लिख लिया। अब लिखिए, इन्हें बीकानेर शासक महाराजा गंगा सिंह का है जो कि संरक्षण प्रदान था। इन्हें बीकानेर के शासक, बीकानेर के शासक महाराजा गंगा सिंह, महाराजा गंगा सिंह का संरक्षण प्रदान था, संरक्षण प्रदान था। इन्हें मरु कोकिला कहा जाता है, ऐसे लिखे या फिर ऐसे लिख सकते हैं राजस्थान की मरु कोकिला, इन्हें इसे मरु कोकिला कहा जाता है, मरु कोकिला, इन्हें मरु कोकिला कहा जाता है। ठीक है, और फिर इनके बारे में लिखते हैं, इन्होंने जो कौन कौन से जो पुरस्कार प्रदान किए हैं उन सभी के बारे में बात कर लेते हैं। लिखिए, यानी हम कह सकते हैं मांड गायकी के लिए इन्होंने है जो कि निम्न प्रकार के कई सारे है जो कि प्रदान पुरस्कार प्रदान किए हैं, या फिर जो ख्याति इन्होंने है जो कि जो सम्मान हम कह सकते हैं वो प्रदान इन्होंने है जो कि की है। तो लिखिए, मांड गायकी के अंदर एक लाइन लिखिए, मांड गायकी में, मांड गायकी में इन्होंने ऐसे लिखे निम्न सम्मान प्रदान किए, प्रदान किए। तो इसके अंदर आपको चार डेट याद रखनी है, वो कौन सी हो जाएगी? एक तो उन्नीस सौ बयासी लिखिए, एक तो होगी उन्नीस सौ बयासी, एक उन्नीस सौ अट्ठासी, एक हो जाएगी दो हज़ार तीन, एक हो जाएगी दो हज़ार बारह। ठीक है, दो हज़ार बारह में राजस्थान रत्न पुरस्कार और दो हज़ार तीन में पाँच रुपये का डाक टिकट जारी और पद्मश्री पुरस्कार, और इसके बाद में दो हज़ार उन्नीस सौ अट्ठासी के अंदर हम बात कर सकते हैं। चलिए इनके बाद में यानी इनको है जो कि दो हज़ार बारह के अंदर ये जो दो पुरस्कार है ये इनको है जो कि मरणोपरांत दिए गए हैं। ये जो दो पुरस्कार है हम कह सकते हैं दो हज़ार तीन और दो हज़ार बारह का ये है जो कि मरणोपरांत है जो कि दिया गया है, क्योंकि इनकी मृत्यु कब हो जाती है उन्नीस सौ बारानवे या फिर उन्नीस सौ हम कह सकते हैं बानवे के अंदर, नाइनटीन नाइन्टी टू के अंदर मृत्यु हो जाती है। और दो हज़ार तीन के अंदर है जो कि इनको हम कह सकते हैं इन पे पाँच रुपये का जो डाक टिकट जारी किया गया तो ये मरणोपरांत है जो कि माना गया है।
यानी इनके मरने के बाद में। और यहाँ पे है जो कि हम कह सकते हैं उन्नीस सौ अट्ठासी के अंदर है जो कि संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार भी इनको है जो कि दिया गया था। उन्नीस सौ बयासी के अंदर पद्मश्री पुरस्कार इनको है जो कि दिया गया था। तो लिखिए इसके बारे में लिख लेते हैं। उन्नीस सौ बयासी में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित इसको किया गया, पद्मश्री पुरस्कार, श्री पुरस्कार प्रदान किया गया। और संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार ये हो जाएगा उन्नीस सौ अट्ठासी में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार पुरस्कार। और 2003 में हम कह सकते हैं पाँच रुपए का डाक टिकट इन पे है जो कि जारी हुआ, पाँच रुपए का डाक टिकट जारी हुआ। किन पे हुआ था? अल्लाह जिलाई बाई पे। 2012 में इन्हें है जो कि राजस्थान रत्न पुरस्कार, राजस्थान इनके नाम पे राजस्थान रत्न पुरस्कार है जो कि राजस्थान रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया, प्रदान किया गया। ठीक है, तो अब ये भी सवाल आपके उठ रहा है मन में कि भाई उन्नीस सौ बानवे में इनकी मृत्यु हो गई, तो 2003 और 2012 वाला जो इन पे एक ऐसे लाइन लिख दीजिए, मरणोपरांत दिए गए सम्मान, ऐसे लिख दीजिए, ये दोनों मरणोपरांत, मरणोपरांत दिए गए सम्मान। ठीक है, तो ये बात आपको याद रखनी है। याद हो गया ना? उन्नीस सौ बयासी के अंदर पद्मश्री पुरस्कार, उन्नीस सौ अट्ठासी संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार, 2003 में पाँच रुपए का डाक टिकट जारी, और अंतिम है जो कि 2012 के अंदर राजस्थान रत्न पुरस्कार से ही जो कि सम्मानित किया गया। ये दोनों हम कह सकते हैं, एक तो 2003 और 2012 वाला जो हम लोगों ने यहाँ पे डैश करके लिखा है, इस हिसाब से अब आप अच्छे से लिख लेना अपने नोट नोटबुक में ना, अलग कलर से पेन से लिख सकते हैं इनको है जो कि इधर इधर लिखेंगे तो और भी अच्छा है ना, इन दोनों को ऐसे करके और इधर एक लाइन लिख लेना कि ये दोनों ऐसे लिख लेना, ये दोनों मरणोपरांत दिए गए हैं, ऐसे लिख लेना ना, ये दोनों मरणोपरांत दिए गए हैं। ठीक है, फिर आगे बात आती है, हम कह सकते हैं केसरिया बालम के बारे में भी हम लोग है जो कि पढ़ने वाले हैं, यानी इसके जो अन्य कलाकार, पहले बात करते हैं मांड शैली के बारे में। हम गायन शैली की प्रमुख जो कलाकारों की बात करें तो एक नंबर लगा के हम लोगों ने जो कि अल्लाह जिलाई बाई के बारे में पढ़ लिया। फिर और भी इसके अंदर जो अन्य कलाकार हैं उनका केवल आपको नाम याद रखना है, उपनाम किसी का होगा तो मैं बात करूंगा उनके बारे में, बाकी आपको नाम याद रखना है कि पूछ सकते हैं कि इनमें से कौन है जो कि मांड गायक की शैली से संबंधित माने गए हैं। चलिए आगे बात करते हैं, लिखिए एक बार इतना।
फटाफट से लिखने की कोशिश करें, फिर चार पांच अन्य कलाकार इसके अंदर और हम देख लेते हैं जो मांड गायकी से संबंधित माने गए हैं। लिख लिया गया? लिखे, चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। एक नंबर हम लोगों ने ये लिख लिया मांड गायकी के अंदर, और फिर आगे नेक्स्ट लिखते हैं, दो नंबर लगा के लिखे। दो नंबर लगा के लिखे गौरी देवी, ये भी कहाँ की थी? बीकानेर की। कोष्टक में लिखे इसके कि इन्हें राजस्थान कोकिला कहा जाता है, राजस्थान कोकिला, कोकिला कहा जाता है। अच्छी मधुर इनकी आवाज थी कोयल के जैसी, इसलिए इन्हें जो कि कोकिला कहा गया है। फिर एक तो गौरी बाई दो थी, एक तो गौरी देवी ये हो गई बीकानेर, और एक थी गौरी बाई। तीन नंबर लगा के लिखे गौरी बाई, गौरी बाई ये कहाँ की थी? पाली की। अब इनका है जो कि केवल आपको क्या करना है, नाम लिखना है। चार नंबर लगा के लिखे बानो बेगम, एक थी जमीला बानो, एक थी बानो बेगम, ये कहाँ की थी? जयपुर की थी। एक थी बानो बेगम, पांच नंबर लगा के लिखे बानो बेगम, बानो बेगम तो हो गई जमीला बानो, जमीला बानो ये कहाँ की थी? ये थी जोधपुर की, जोधपुर की। एक थी छह नंबर लगा के लिखे मांगी बाई, मांगी बाई ये कहाँ की थी? उदयपुर की, तो ये छह आपको गायकी हम कह सकते हैं, उनका नाम लिखना है गायकी जो थे मांड गायकी से संबंधित जो कलाकार थे। पहला लिखिए गौरी देवी बीकानेर जो कि राजस्थान कोकिला जिन्हें कहा जाता है, और मरु कोकिला किसे कहा जाता है? अल्लाह जिलाई बाई को कहा जाता है। और गौरी बाई कहाँ की थी? पाली की थी। और बानो बेगम है जो कि कहाँ की थी? हम कह सकते हैं जयपुर की थी। और जमीला बानो ये कहाँ की? जोधपुर की थी। और मांगी बाई है जो कि उदयपुर की थी। अब लिखते हैं मांड गायन शैली से संबंधित या फिर हम कह सकते हैं मांड गायन शैली के प्रसिद्ध गीत, जिसमें एक गीत आता है पधारो मारे देश केसरिया बालम, है ना। तो आप अगर कहेंगे तो उसके बारे में हम थोड़ी सी एक लाइन सुनेंगे भी, तो एक बार लिखिए इतना। चलिए इसको इधर कर देता हूँ ना, लिखिए अच्छे से। लिख लिया क्या? फिर लिखे एक लाइन लिखे आ, मांड गायन शैली के प्रसिद्ध गीत, एक लाइन लिखे मांड गायन शैली के प्रसिद्ध गीत, जिसमें लिख दें आप केसरिया बालम, पधारो मारे देश केसरिया बालम, मांड गायन शैली से संबंधित गीत है। मांड गायन शैली, पहले तो हम लोगों ने है जो कि मांड गायन शैली के हम कह सकते हैं जो कलाकार है उनके बारे में नाम लिख दिया। अब लिख दीजिए मांड गायन शैली के प्रसिद्ध गीत, प्रसिद्ध गीत, इसमें कौन सा लिखेंगे? नीचे डैश करके लिखे पधारो मारे देश, पधारो मारे देश या फिर महारे देश, मारे देश, कोष्टक लगा के लिखे केसरिया बालम, केसरिया बालम, केसरिया बालम पधारो मारे देश। और ये जो एक हम कह सकते हैं आदर्श वाक्य भी है, किसका है, किस डिपार्टमेंट का है, किस विभाग का है, आरटीडीसी का। तो इसके अंदर एक लाइन भी लिखनी है आपको, ये आरटीडीसी का, यानी पहले हम कह सकते हैं पधारो हमारे देश, ये आरटीडीसी का है जो कि आदर्श वाक्य था, लेकिन कुछ समय बाद में इसको है जो कि चेंज किया गया, वापस है जो कि यही माना जाता है, यही उनको है जो कि वापस सेट कर दिया गया है।
यानी केसरिया बालम इसको है जो कि राजस्थान का राज्य गीत भी कहा जाता है। और उसके बाद में बात करें तो ये एक विरह गीत है। विरह का मतलब क्या होता है? किसी के अभाव में गाया गया गीत, अभाव या फिर हम कह सकते हैं किसी के बिछड़ने पे, किसी के है जो कि बिछड़ने पे गाया गया गीत है जो कि माना जाता है किसी से अलग होने पर। तो इसके अंदर लिखें एक बार एक दो लाइन। ये आर ये एक विरह गीत है, ये एक विरह गीत है, राजस्थान राज्य का, राजस्थान का राज्य गीत है। एक और लाइन लिखे, ये राजस्थान का राज्य गीत है, राजस्थान का राज्य गीत है। और एक लाइन और लिखे, आरटीडीसी का, आरटीडीसी का आदर्श वाक्य है, वाक्य है। आरटीडीसी क्या होता है? राजस्थान पर्यटन विभाग निगम। क्या होता है? हिंदी में इसे कहा जाता है राजस्थान पर्यटन विभाग निगम और इंग्लिश में इसे कहा जाता है राजस्थान टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। क्या कहा जाता है? Rajasthan tourism development corporation. Rajasthan परिवहन, सॉरी हम कह सकते हैं राजस्थान पर्यटन विभाग निगम का आदर्श वाक्य के रूप में है जो कि किसको प्रयोग किया जाता है? हम कह सकते हैं पधारो म्हारे देश। तो ये बात आपको याद रखनी है। और उसके बाद में पढ़ते हैं थोड़े से, मतलब केवल नाम अपन को याद रखनी है। जो क्षेत्रीय लोकगीत है उनके कई सारों के, यानी अलग अलग क्षेत्रों में विभिन्न प्रकार के जो अवसरों के ऊपर है जो कि लोकगीत जो गाए जाते थे उनके नाम अपन को लिखने हैं। जैसे कि बिछिया गीत है, पटेलिया गीत है, लालर गीत है, मच्छर गीत है, नौसिखिया गीत है, इन सभी के बारे में बात करने वाले हैं जो कि मेवाड़ के प्रसिद्ध माने जाते हैं। अब अगर आप कहें तो इनके बारे में एक लाइन अपन सुन लेते हैं ना, केसरिया बालम की। केसरिया पाले में थे आवो नी पधारो नी मारे देश जी, ओ ढोला प्यारी रा मारा थे आवो नी पधारो नी मारे देश, पधारो नी मारे देश, हो पधारो नी मारे देश जी, ओ ढोला प्यारी रा मारा थे आवो नी पधारो निमारे देश। धन्यवाद। तो उसके बाद में हम यहाँ तक पढ़ लिया है और नेक्स्ट हम क्या करते हैं, क्षेत्रीय जो लोकगीत है उनके बारे में थोड़ा सा केवल नाम जान लेते हैं, फिर नेक्स्ट क्लास के अंदर पढ़ेंगे, है ना। तो चलिए यहाँ तक लिख लिया होगा आपने और उसके बाद में आगे लिखते हैं। तो ये चार पांच लाइन इसके अंदर लिख लीजिए कि मांडे गायन शैली के जो प्रसिद्ध गीत है उसके अंदर आपका कौन सा रहेगा, पधारो मारे देश यानी केसरिया बालम, जो कि RTDC Rajasthan tourism development corporation का एक आदर्श वाक्य के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। और राजस्थान का राज्य गीत है और ये एक विरह गीत है। विरह गीत का मतलब होता है किसी के अभाव में, किसी की याद में, किसी के बिछड़े पन या हम कह सकते हैं बिछड़ने के बाद में है जो कि गाया जाता है उसको याद करके, है ना। तो लिखिए, उसके बाद में नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, जो कुछ क्षेत्रीय लोकगीत है उनको लिख लेते हैं। फटाफट से लिखने की कोशिश करें। चलिए लिखते हैं। अब हेडिंग लगाए आप क्षेत्रीय लोकगीत, क्षेत्रीय लोकगीत, उसमें यानी हम कह सकते हैं अलग अलग क्षेत्रों में विभिन्न अवसरों पर कई सारे जो लोकगीत है वो गाए जाते हैं। कई लोकगीतों का प्रयोग है जो कि किया जाता है विभिन्न क्षेत्रों में। लिखिए, हेडिंग लगाए क्षेत्रीय लोकगीत, क्षेत्रीय लोकगीत, क्षेत्रीय लोकगीत, क्षेत्रीय लोकगीत के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। और इसमें लिखे कि विभिन्न क्षेत्रों में अलग अलग, या फिर हम लिखे कि अलग अलग क्षेत्रों में विभिन्न अवसरों पे है जो कि गाए जाने वाले गीत, अलग अलग क्षेत्रों में विभिन्न अवसरों पर गाए जाने वाले गीत। लिखे, एक लाइन लिखे, अलग अलग क्षेत्रों में, अलग अलग क्षेत्रों में विभिन्न अवसरों पर गाए जाने वाले गीत, विभिन्न अवसरों पर गाए जाने वाले गीत, विभिन्न अवसरों पर, यानी हम कह सकते हैं अलग अलग क्षेत्रों में विभिन्न अवसरों पर गाए जाने वाले गीत है, जिससे लिखिए लालर गीत है, नौसिखिया गीत है और बिछिया गीत है, पटेलिया गीत है। लिखिए जैसे, या फिर ऐसे लिखे पटेलिया गीत है, पटेलिया गीत, नौसिखिया गीत, नौसिखिया, नौसिखिया गीत है। और कौन सा हो जाएगा, बिछिया गीत है, बिछिया गीत, लालर गीत, पटेलिया गीत है, नौसिखिया, बिछिया और आपके है जो कि लालर गीत है। और इनके बारे में अगर हम बात करें तो जैसे कि आपका कौन सा और हो जाएगा, यानी उसमें है जो कि मच्छर है, और आप हम कह सकते हैं शिकारी गीत भी है जो कि इसके अंदर गाया जाता है। शिकारी है, पटेलिया है, बिछे है और नौसिखिया है। इसमें एक दो लिख दीजिए, मच्छर, मच्छर गीत है एक तो, मच्छर गीत, और एक है शिकारी गीत। ठीक है, तो ये लिखिए इसके अंदर। और उसके बाद में यानी जो इनके बारे में बात करें तो एक चीज़ हाँ लिखिए कि क्षेत्रों के अंदर किस क्षेत्रों के अंदर जो प्रसिद्ध है, तो ये लिखिए मेवाड़ क्षेत्र के प्रसिद्ध है, ये सभी मेवाड़ क्षेत्र के प्रसिद्ध है, ये सभी मेवाड़ के प्रसिद्ध है, ऐसे लिखिए मेवाड़ क्षेत्र के प्रसिद्ध है या फिर मेवाड़ के प्रसिद्ध है। ठीक है, तो ये चीज लिखिए इसके अंदर, मेवाड़ के प्रसिद्ध है। यानी ये जो नाम हम लोगों ने लिख लिए तो आ, हम कह सकते हैं क्षेत्रीय गीतों के अंदर नाम इनको साथ में लिख के और लिख लिया कि ये मेवाड़ के प्रसिद्ध है। और अब कुछ जो नाम लिखेंगे उनके बारे में दो डिटेल से थोड़ा थोड़ा हम लोग है जो कि पढ़ने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इनके अंदर कोई डिटेल हमें देखने को मिलती नहीं है और कोई हम कह सकते हैं एग्जाम से पॉइंट ऑफ व्यू के अंदर भी नहीं है कि एग्जाम के अंदर आएगी। तो ये नाम आपको याद रखने हैं कि इनमें से कौन सा जो क्षेत्रीय गीत है माना गया है। फटाफट से लिखने की कोशिश करें। नेक्स्ट है जो कि उसके बाद में आगे बढ़ते हैं और आगे लिखते हैं। ये इतना लिखे उसके बाद में नेक्स्ट पेज लेते हैं ताकि उसमें अच्छे से हम पढ़ सकें। लिखिए फटाफट से, लिख लिया गया। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब पढ़ते हैं इसी के अंदर क्षेत्रीय गीत के अंदर, जिसमें लिखे एक लाइन लिखे, एक हम कह सकते हैं लोवड़ी गीत या जिसे हरणी गीत कहा जाता है, लोवड़ी गीत। अब पॉइंट लगा के लिखते रहे, लोवड़ी गीत, लोवड़ी गीत, या अब लिख करके लिखें हरणी गीत, ये दो गीत है, एक है हम कह सकते हैं घड़लियो गीत है। इन दोनों के अंदर आपको थोड़ा सा अच्छे से याद रखना है, घड़लियो गीत, घड़लियो गीत। अब दोनों के अंदर सेम है, सेम सिचुएशन है, थोड़ी सी इसके अंदर आपको क्या करना है, चेंज करना है, थोड़ा सा चेंज करना है। तो अब इनके बारे में बात करें तो जो ये गीत है ये कहाँ का प्रसिद्ध है, मेवाड़ के अंदर है, जो कि मेवाड़ में गाया जाता है दीपावली के अवसर पर है, जो कि लड़कों के द्वारा गाया जाता है। तो इसमें ये याद रखना है, मेवाड़ में, मेवाड़ का प्रसिद्ध है, या फिर हम कह सकते हैं मेवाड़ में है जो कि गाया जाता है। इसके बारे में अगर बात करें तो इसमें लिखना है आपको कि मेवाड़ में ये गीत मेवाड़ में दीपावली के अवसर पर है जो कि लड़कों के द्वारा गाया जाता है, और ये है जो कि मेवाड़ में दीपावली के अवसर पर लड़कियों के द्वारा गाया जाता है। तो ये दो लाइन है जो कि दोनों के अंदर अलग अलग आपको थोड़ा सा याद रखना है। ये गीत, ये गीत मेवाड़ में, मेवाड़ में कब गाया जाता है, दीपावली के अवसर पर, या फिर ऐसे लिखे दीपावली पर, दीपावली पर लड़कों द्वारा गाया जाता है, लड़कों द्वारा गाया जाता है, ठीक है। और सेम सिचुएशन इसके अंदर लगेगी। ये गीत, ये गीत मेवाड़ में, मेवाड़ में, ये गीत मेवाड़ में दीपावली के अवसर पर, मेवाड़ में दीपावली के अवसर पर किनके द्वारा गाया जाता है? दीपावली के अवसर पर लड़कियों द्वारा गाया जाता है, लड़कियों द्वारा द्वारा गाया जाता है। एक और लिखिए, हम सीडो गीत। किसके बारे में पढ़ते हैं? हम सीडो गीत। ये कैसा है? कि युगल गीत है। एक लिखिए आगे, हम सीडो गीत। उसके बाद में आगे लिखिए हम सीडो गीत, हम सीडो गीत। हम सीडो से पता आपको चल रहा होगा कि ये एक युगल गीत है, ठीक है। हम का मतलब यानी एक तो जैसे मैं हूं, मैं का मतलब मैं एक हूं, तुम हो तो तुम मतलब एक हो सकते हो, तुम का मतलब तुम, उसमें भी हम कह सकते हैं अधिक हो सकते हैं, तुम अकेले हो सकते हो, तुम अधिक हो सकते हो, तुम लोग। हम का मतलब भी हम लोग है जो कि क्या है, हम सभी हो जाएंगे, तो आपके एक से अधिक है, तो इसके ये एक है जो कि हम कह सकते हैं युगल गीत है। कैसा गीत है? ये एक युगल गीत है। एक मिनट कॉल आ गया है, मैं थोड़ा देख लेता हूँ।
चलिए उसके बाद में नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो यानी हम कह सकते हैं युगल गीत का मतलब क्या होता है, जिसमें जो महिला भी गाती है पुरुष भी गाते हैं, सभी उसके अंदर है जो कि भाग लेते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, एक युगल गीत माना जाता है। ठीक है, यानी और गाया कब कहाँ जाता है, उत्तरी मेवाड़ में मांगलिक अवसर पर, उत्तरी मेवाड़ में मांगलिक अवसरों पर गाया जाने वाला एक युगल गीत है। तो ये लाइन इसके अंदर लिखनी है। फिर लिखना है एक मूमल गीत के बारे में पढ़ते हैं जो कि एक श्रृंगारिक गीत है, कहाँ का प्रसिद्ध है, जैसलमेर का, जो कि हम लोगों ने पढ़ी थी। एक मूमल और महेंद्रा के जो कहानी के बारे में हम लोगों ने बात की थी। उत्तरी मेवाड़ में, इसमें लिखे उत्तरी मेवाड़ में मांगलिक अवसर पर, मांगलिक अवसरों पर, अवसरों पर गाया जाने वाला गीत, गाया जाने वाला गीत जो एक युगल गीत है, गाया जाने वाला युगल गीत है, ऐसे लिखे युगल गीत है। ठीक है, फिर लिखे मूमल गीत, लिखे मूमल, लोदरवा की राजकुमारी थी, मूमल गीत जो कहानी के बारे में हम लोगों ने बात की थी अच्छे से। ठीक है, और इसमें लिखे कि ये एक श्रृंगारिक गीत है, जैसलमेर का श्रृंगारिक गीत है, जैसलमेर का श्रृंगारिक गीत है। ठीक है, तो लिखिए इतना, उसके बाद में थोड़ा और लिखते हैं आगे, चार पांच गीत इसके अंदर और रहेगा क्षेत्रीय गीत के अंदर। लिखिए, फटाफट से लिखने की कोशिश करें। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और उसके बाद में हम पढ़ेंगे बिछुड़ा गीत। बिछुड़ा गीत वैसे हैं जो कि दो तीन प्रकार के, दो प्रकार के तो होते ही है ना। बिछुड़ा गीत है जो कि एक तो हम कह सकते हैं जब, चलिए कॉल आ गया था सॉरी, यानी बिछुड़ा गीत है जो कि दो प्रकार के होते हैं। एक तो हम कह सकते हैं जब पत्नी को बिच्छू का डंक लग जाता है तो जो मरणासन पड़ती पत्नी है जो कि यानी वो मरने वाली होती है, उनको लगता है कि मैं मरने वाली हूँ, तो वो पति को है जो कि संदेश देती है कि तुम है जो कि दूसरा विवाह करने का संदेश है जो कि उनको देती है। और बिछुड़ा नामक जो हम कह सकते हैं ये गीत गाती है, तो ये उस समय गाता है, गाया जाता है। और ये गाया जाता है कि जो पत्नी को बिच्छू जब डस लेता है तो वह अपने पति को एक गाना गा के है जो कि उनको कहती है कि जहर जहर उतारने के लिए कोई झाड़ा फूंक करो और मेरा जहर उतारो, ऐसा कह के है जो कि उसके बारे में अगर हम गाना गाए तो फिर देखेंगे ना। तो इसके अंदर ये इतना लिखे। और फिर एक रसिक गीत है जो हम लोगों ने पढ़ा था, बम रसिया जो नृत्य के अंदर पढ़ा था। बम नृत्य के अंदर यानी जो कृष्ण, भगवान कृष्ण से संबंधित जो रसिक गीत गाया जाता है, इसलिए उसे, उस नृत्य को भी है जो कि बम रसिया नृत्य कहा जाता है। तो इसमें बात कर सकते हैं होली के अवसर पर गाए जाने वाले कृष्ण से संबंधित जो गीत है तो वो किसके अंदर गाए जाते हैं, रसिया गीत है जो कि कहलाते हैं। पंचेड़ा गीत है हाड़ौती व डुंडाड़ क्षेत्र का प्रसिद्ध या फिर मांगलिक क्षेत्र जो कि मांगलिक गीत माना गया है। चलिए नेक्स्ट आगे लिखते हैं एक दो। रसिया गीत, रसिया गीत लिखिए। होली के अवसर पर, होली के अवसर पर भगवान श्री कृष्ण से संबंधित रसिया रसिक गीत है जो कि गाए जाते हैं। होली के अवसर पर कृष्ण से संबंधित, कृष्ण से संबंधित रसिक गीत गाए जाते हैं, रस भरे रसिक गीत गाए जाते हैं। ठीक है, ये लिखिए। और उसके बाद में लिखिए पंछिड़ा गीत। पहले एक लिख लीजिए बिछुड़ा गीत, है ना, बिछुड़ा गीत कहाँ का प्रसिद्ध है या फिर हम कह सकते हैं कहाँ पे गाया जाता है, यह जो कि हाड़ौती क्षेत्र का एक लोकप्रिय गीत है। हाड़ौती क्षेत्र का लोकप्रिय गीत है जिसके अंदर यानी बिच्छू के काटने पर मरणासन जो पत्नी है, जो मरने वाली पत्नी है, वो अपने पति को है जो कि एक संदेश देती है कि आप है जो कि यानी पति को दूसरा विवाह करने का एक संदेश देती है। लिखिए इसके अंदर हाड़ौती क्षेत्र का लोकप्रिय गीत, ये हाड़ौती क्षेत्र का, हाड़ौती क्षेत्र का लोकप्रिय गीत है। हाड़ौती क्षेत्र का लोकप्रिय गीत है जिसमें बिच्छू के काटने पर, जिसमें बिच्छू के काटने पर, बिच्छू के काटने पर मरणासन, मरणासन पत्नी, कोष्टक में लिख सकते हैं मरने वाली, जो मरने वाली है, जो बस बिच्छू का जहर उस पर जो कि इफेक्टेड हम कह सकते हैं प्रभाव हो गया है पूरा, और वो मरने वाली है, तो वो मरते मरते कुछ एक गा, गाना गा के जो कि उनको क्या करती है, उनको संदेश देती है। मरणासन पत्नी या लिख सकते हैं जो मरने वाली है, जो मरने वाली है। मरणासन पत्नी द्वारा द्वारा पति को पति को दूसरा विवाह करने का संदेश देती है। लिखे दूसरा विवाह करने का संदेश देती है। क्या बिच्छू के काटने से किसी की मृत्यु हो जाती है? हाँ हो जाती है, पर आजकल तो हम लोगों ने देखा नहीं है कि किसी के बिच्छू काटने से मृत्यु हो गई है, पर पता नहीं पहले होता था क्या। ये ये हम कह सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं ये जो आ, केवल गीत गाने के लिए ही बिच्छू काटता था या फिर मरती थी बिच्छू। ठीक है, तो बिच्छूड़ा गीत हो गया। और एक जो बिच्छू गीत है हम बात कर सकते हैं, जैसे किसी को है जो कि काट लेता है पत्नी को, तो वो पति को है जो कि जहर उतारने के लिए कहा कहती है। वो एक लाइन तो मुझे आती है कि वैसे तो नहीं आती है मुझे, उसके बाद में नेक्स्ट आगे बात करते हैं। वो गीत मेरे को नहीं आता है ना, एक लाइन थी तो सही, उसके अंदर क्या था, ऐसा था कुछ, उतार बाल में बिछुड़ा मैं दड़ी खेल बहा गई, हो उतार बाल में बिछुड़ा मैं दड़ी खेल बहा गई, अरे गई मर गई अरे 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 गई मर गई अरे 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 उतार बाल में बिछुड़ा मैं दड़ी खेल बह गई। तो ऐसा कुछ करके था, मेरे को नहीं आ रहा है वैसे तो ना, छोड़ो खैर अपन को क्या ही करना है ना, गाना गा के करना क्या है ना। तो फिर नेक्स्ट ही पढ़ते हैं, बिछुड़ा गीत हो गया। अब आगे एक लाइन लिखे आप, पंछीड़ा गीत, जो कि आपके हाड़ौती व ढूंढाड़ का मांगलिक गीत है। हाड़ौती व ढूंढाड़ का मांगलिक गीत है पंछीड़ा गीत। लिखे पंछीड़ा गीत, पंछीड़ा गीत, हाड़ौती व ढूंढाड़ का ढूंढाड़ का मांगलिक गीत, शुभ अवसरों पर गाए जाने वाला गीत, मांगलिक गीत, ठीक है। पंछीड़ा गीत हाड़ौती व ढूंढाड़ का मांगलिक गीत। पंछीड़ा, डा से हम कह सकते हैं डो यहाँ पे आ गए और डे, तो आप याद रख सकते हैं पंछीड़ा से हाड़ौती और ढूंढाड़, हाड़ौती ढूंढाड़ का है जो कि प्रसिद्ध हम कह सकते हैं गीत माना जाता है, मांगलिक गीत है, ठीक है। फिर आपको लिखते हैं ढोला मारू का गीत, ये भी एक क्षेत्र का प्रसिद्ध है। किस क्षेत्र का प्रसिद्ध है? सिरोही का है। सिरोही में हम कह सकते हैं ढोला मारू की एक प्रेम कहानी पर गाया जाने वाला गीत या फिर प्रेम कहानी पर आधारित गीत है ढोला मारू का गीत। चलिए नेक्स्ट आगे लिखते हैं, ढोला मारू गीत कहाँ का प्रसिद्ध है? ढोला मारू रा गीत, या फिर सीधा लिख सकते हैं ढोला मारू गीत कहाँ का प्रसिद्ध है? सिरोही का। ऐसे लिखे आगे सिरोही, ठीक है। और फिर नीचे लिखे सिरोही का प्रसिद्ध, सिरोही का प्रसिद्ध गीत है, प्रसिद्ध गीत जो ढोला मारू, ढोला मारू की प्रेम कहानी पर आधारित है, प्रेम कहानी पर आधारित है। तो क्षेत्रों का नाम पूछ सकते हैं कि ये कौन सा गीत है जो कि किस क्षेत्र का है जो कि प्रसिद्ध माना गया है, तो आपको अच्छे से इसके बारे में है जो कि पढ़ करके जाना है, या फिर हम कह सकते हैं अच्छे से इसको है जो कि याद करना है। फिर ये धमाल गीत, ये तो आपको पता ही है जो चंगी होली वगैरह पे है जो कि गाया जाता है, तो शेखावाटी की प्रसिद्ध है, ठीक है। ये है जो कि धमाल गीत शेखावाटी का प्रसिद्ध है और होली के अवसर पर है जो कि किया जाता है। फिर एक लिखेंगे पीपली गीत, ये भी है जो कि शेखावाटी क्षेत्र में और मारवाड़ में, बीकानेर में है जो कि गाया जाने वाला गीत है जो कि वर्षा ऋतु में गाया जाता है, वर्षा ऋतु के समय। पहले लिखिए कि धमाल गीत, धमाल गीत कहाँ पे गाया जाता है, कब गाया जाता है, इसके बारे में बात करें तो शेखावाटी क्षेत्र, शेखावाटी, या फिर ऐसे लिखे शेखावाटी में होली के अवसर पर गाया जाता है, होली के अवसर पर गाया जाता है।
ठीक है, अब लिखे पीपली गीत, एक और लिखे पीपली गीत, पीपली गीत, और इसमें डैश करके लिखे ये है जो कि आपके शेखावाटी क्षेत्र, मारवाड़ और बीकानेर में गाया जाता है। शेखावाटी क्षेत्र, शेखावाटी क्षेत्र और कमा कर लिख कर लिखे मारवाड़ क्षेत्र, मारवाड़ और बीकानेर, और बीकानेर में गाया जाता है, बीकानेर में गाया जाता है, गाया जाता है। कब गाया जाता है? एक लाइन और लिखे, वर्षा ऋतु में गाया जाता है, वर्षा ऋतु के समय गाया जाता है। ये वर्षा ऋतु के समय है जो कि गाया जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ तक लिख लिया। उसके बाद में बात कर सकते हैं एक जो गीत रह गया हमारा, कौन सा, पंछीड़ा गीत हम लोगों ने नहीं लिखा था ना, पंछीड़ा गीत और लिख लीजिए। ये जो कि आपके पंछीड़ा, पंछीड़ा लिख लिया ना अभी, हाड़ौती और जो ढूंढाड़ वाला पंछीड़ा गीत लिख लिया ना। हाड़ौती और ढूंढाड़ क्षेत्र के अंदर है जो कि मांगलिक अवसर पे गाया जाता है। तो इसके बाद में हमारे जो गीत है हम कह सकते हैं यहाँ पे पूरे हो जाते हैं। और नेक्स्ट जो बच्चे हैं यानी कुल हम कह सकते हैं जो आ, कुछ विरह गीत भी पढ़ेंगे, कुछ अन्य गीत भी है जो कि जो बचेंगे, विवाह गीत से संबंधित जो गीत है वो पढ़ेंगे, और कुछ विरह गीत जो पढ़ेंगे, और उसके बाद में जो बचेंगे वो अन्य के अंदर है जो कि नेक्स्ट कल के सेशन में है जो कि हम लोग बात करने वाले हैं। तो इसी के साथ में आज के सेशन को यहीं पे है जो कि पूर्ण करते हैं। फिर मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। बाय बाय, जय हिंद।